हेलो गुड मॉनिंग जोहार मैं संज है और आप देख रहे हैं न्यू ज़ार कैन चले जानते हैं आज की मुख्यों 25 बड़ी कब रोको सभी विभाग के पददिकारी रामगड विधानसभा उपचनाओ 2023 को स्वक्ष और निस्पक्ष बनाने के लिए आपस में समनवे इस्थापित कारी करें इस दोरान उन्होंने कहाए कि सभी विभाग निर्वाचन समंधित रिपोर्ट को सा समय बना ले साती कहाए कि रिपोर् पुलिस बल्क लिए आइकोनिक परिशर के रूप में जाना जाएगा जयाप परिशर मुक्यमंतरी पुलिस बल्क लिए आइकोनिक परिशर के रूप में जार्खन सस्थर पुलिस जयाप वन परिशर को जाना जाएगा इस परिशर को नया सोरूप दिया गया है इसी कुसी म हम सब भी आज यहां एकत्रित हुए हैं वही 23 जनवरी को शुभा में कोहरा या धुन और बाद में आसमान मुख्यता साप रहेगा वही 24 से 26 जनवरी तक कहीं कहीं आंसिक बादल चा सकते हैं और मौसम सुस्क रहेगा मौसम विज्यानी कभिशिक आनन्द के मुताबिक अगले तीन दिनों तक ठंड रहेगी आसमान में बादल चाय रहेगे जबकि सुभा में धुन तथा रात में कुहासा चाय रहेगा 24 जनवरी से मौसम साफ होने के उमीद है निम्तम तापमान में भी 304 डिगरी सेलसेस की बढ़ोतरी संभो है दिवखर के बाबा मंदर को अमरिकन डॉलर सहित अन्य विदेसी धन का चड़ावा सुकुरवार को खुले 18 दान पत्र दिवखर के बाबा मंदर प्रांगन इस्थित 18 दान पत्रों को मंदर प्रसासन की देखरेक में सुकुरवार 20 जनवरी को खोला गिया इस दानपत्र में भारतिय रुपए सहित अमरिकान डॉलर, नेपाली रूपिया, मलेसियाई रिंगित, मलेसियाई शेइन, सिंगापूर डॉलर, इस बात की जानकरी डीसी सहज जीला दर्णदिकारी मंजुनाद भजंत्री ने दी, सुकुरुवार को बाबा मंदर प्रसासन क देखरेक में 18 दानपत्रों को खोला किया, इस दोरान गिंती के बाद दानपत्र से कुल आए 17,45,502 रुपए के अलावा, नेपाली रुपिया 5,000 रुपए, अमरिकान डॉलर 255, मलेसियाई रिंगित 1, मलेसियाई शेइन 160, सिंगापूर डॉलर और बंगलादेश का 5 टाक निगमली में टेट के रांची विधुत आपूरती शेतर की और से उर्जा मेले का आयोचन किया गया है, ये आयोचन 21 जनवरी यानि आज सनिवार को किया जाएगा, जिसमें विधुत उभगताओं की समश्चाओं को हल किया जाएगा, बिजली करेंक्शन लेकर बिल जमा कर ने तक कि शारी जानकारियां भी दिज़ा की, बता दे की और जामेला पांच जिलों में लगाय जाएगे, जिन मेरांची के अलावा लोहर्दगा, गुमला, खुंटी और सिम्डे का शामिल हैं खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपस रिक्वेस्ट है, अगर आप चानल को सस्क्राइब ने की हैं तो प्लीस चानल को सस्क्राइब करके बैल अकन प्रेस कर दे, जिससे आपको जारकन की हर शोटी बड़ी खबर का अबडेट आप तक पहुंसता रहे, चलिए बढ़त 71 डेट की रजिस्ट्री लोगों ने कराई, खरमास तक इस कारियाले में 25 से 30 तक ही रजिस्ट्री हो रही थी, इधर 5 दिनों में 253 डेट की रजिस्ट्री हुई, जबकि पूरे खरमास में करी 500 डेट की ही रजिस्ट्री लोगों ने कराई थी हाथसे की शिकार हुई गया से रांची जा रही बस दुरगटना में 20 से अधिक यातरी घायल खबर है रामगर से जहां तेज गती से आ रही बस आने तरित होकर 20 सड़क पर पलड़ गई इस हाथसे में 20 से अधिक लोग घायल हो गए हैं सबी घायलों को इलाज के लिए नाजदी के अस्पिताल में भरती कराई गया है जबकि गंभी रुप से घायल चेलों को बहतर इलाज के लिए रांची राफर किया गया है 12 फर्वरी को तिजस्वी यादो करेंगे रांची का दोरा संगठन की मौझुदा हालत से होंगे ओगत बिहार के उपमुखे मंत्री तिजस्वी यादो 12 फर्वरी को रांची आएंगे इस दोरान विरांची में पार्टी के पूर्व सांसद, विधायक, निताओं और कारीकरताओं से मुलाकात करेंगे संगठन की मौझुदा हालत से आउगत होंगे ये जानकारी गुड़ा के पूरविधायक शहा प्रदेश राष्ट्री राज़त के प्रधान महासचीव संजय यादो प्रसाद ने दी है संजय यादो ने पटना में तिजस्वी यादो से सुक्रवार को मुलाकात की है जिसमें जारखन में चल रहे संगठन की गतिविधी और वर्तवान राजनितिक हालत पर चर्चा की इसके साथ ही उन्होंने बता है कि इस दोरे में तिजस्वी यादो पंचाद से प्रदेश अस्तरपर पार्टी को मजबूत करने के लिए टीप सुदेंगे जारखन के मुख्यमंत्री से लेकर अधिकारी तक घोटाले में हैं लिप्त पसुपति पारस जारखन के मुख्यमंत्री से लेकर अधिकारी तक घोटाले में लिप्त हैं उन पर एडी की जान चल रही है ये जारखन के लिए अच्छा संकेत नहीं है ये बाते केंद्रिय मंत्री पसुपति कुमार पारस ने सुकुरवार को रंची में कही वेदर्भंगा हॉस में आयोजित रोजगार मेला कारिकरम में प्रधान मंत्री के परतनिधी के तोर पर सामिल हुए राज्य के 219 युवाओं को न्युक्ति पत्र सौपा किया कारिकरम के बाद पसुपति ने कहाए कि देश में बेरोजगारी एक बड़ी समस्या है खासकर जार्खन जैसे राज्यों में बेरोजगारी की वज़े से लोग पलायन करने को मजबूर है मगर इसको लेकर के अंदर सरकार गंभीर है जार्खन जैसे राज्यों में बेरोजगा को एक और जटका लगा है नकसल प्रभावित चायबासा जिले के टोंटो धाना चितर इस्तित तुमबाहा का जंगल में सर्च अभ्यान के दोरान आईडी बिसफोट हुआ है इस हाथसे में एक जवान घायल हो गया है जिसे बहतर इलाज के लिए राची के मेडिका में भरती क करा गया है धमाके के तुरंत बाद जवान को एरलिप्ट कर लिया गया सर्च अभ्यान में 12 जनवरी को इसी इलाके में आईडी बिसफोट हुआ था जिसमें तीन जवान गंभिरूप से घायल हो गये थे अब भी इस इलाके में कई जगों पर आईडी मौजूद है प्रोड रुपए के इनामी केंद्रिय कामेटी सदस जो पती राम मांची उर्फ अनल 15 लाक रुपए के इनामी महनत उर्फ मोचु शमयत का इनक्षली छिपे हैं जरिया में हुए गैंगवार पर राजनितिक तीच राज़िपाल से मिली भाजपानेता रागनी शिंग जरिया कान पर की सिकायत धनबाद के जरिया में दो गुटों में हुए गैंगवार को लेकर भाजपा प्रदेश कारिस समिती सदस श्रीमती रागनी शिंग ने पुर्णिमार नीरा सिंग देवर एकलव सिंग के द्वारा भाजपा समर्थक अफिनास सिंग पर गोली चलाने का मामला सामने आया था। चर्च कॉंपलेक्स के मारोती हॉस में लगी आग मुस्किल से पाए गया काबू। चर्च कॉंपलेक्स में आग लगने की यहां तीन दिनों में दूसरी घटना घटी है। से पहले मंगलवार को बीक सौप नामग परतिष्टान में आग लग गए थी जिसके कारण लाको रुपई के ब्रांडिट कप्रेशहित अनिशमान जल कर राक हो गए थी। 23 और 24 जनवरी को दिवगर में प्रदेश कारी समयती की होगे बाठक, हिमंत सरकार के खिलाप आंदोलन की रूप रेखा होगी तए, विस्व पटल पर भारत की साक लगतार बढ़ रही है। एक साल में G20, शन्योक दुराश्र सुरक्षा परिशद और संगाई शन्योक शंगठन की अध्धक्स्ता मिलना बताता है कि भारत ने प्रधान मंतरी निरेंदर मोदी की कुशल लित्तों में अपनी तागत का लोहा पूरी दुनिया को मनवा दिया है। राज की 15 स्पोर्ट्स ट्रेनरों को मिला तीन वर्स का अध्धी विस्तार। निदेशाले की और से कार्यदेश में कहा गया है कि उक्त प्रसिक शकोको 31,611 रुपे परती महा एकमोस्त भुकतान किया जाएगा इस रासी के अलावा आने कोई भात्ता दे नहीं होगा। सहायक प्रोफेशर की निख्ती प्रिक्रिया पर रोक लगाने की मांग। रिसर्च अस्कोलर्स एसोसियेशन ने जेपीएसी अध्धक्च को ग्यापन सौपकर मौलाना आजाद कॉलेज में सहाइक प्रोफिशर न्युक्ति प्रिक्रिया में नियमवाली की अंदेकी की बात कही संग ने कहाए कि कॉलेज की अपनी एक प्रबंधन कमिटी है कमिटी द्वारा कुछ चुनिंदा लोग कुलाब पहुँचाने की उद्देश से योजिसी न्युक्ति नियमवाली 2018 की अभिनला कर सहाइक प्रोफिशर पद पर न्युक्ति प्रिक्रिया की जा रही है प्रबंधन ने विज्ञपन निकालकर 500 रुपई की डिमाइन ड्राप्ट के साथ अभ्यर्थियों से आविदन माँगाए अधिक संक्या में अभ्यर्थियों ने आविदन जमा किये लेकिन उन आविदनों की आलोग में किसी भी अभ्यर्थियों को शाक्षातकार के लिए नहीं बुलाए किया और ना ही कोई शूचना थी कई। किसी को गोली नहीं लगी घटना पलामु जीला मुख्याले इस्तित मेद्रिनगर पुलीस लाइन की है। कोट में किया सरिंडर कोट ने दी जमानत भाजपा के प्रदेश अध्धक्च और राजसभा सांसत दीपक प्रकास को ग्रांची सिविल कोट से बड़ी रहात मिली है। कांके थाना में दर्ज कांड संक्या 141-2021 में घ्रांची MP MLA की अस्पेशल कोट ने उन्हें सरिंडर के बाद जमानत दे दी है। कांके के सुकूर, हुरुटू इलाके में किसान आंदुलन के दोरान भाजपा प्रदेश अध्धक्च दीपक प्रकास और कांके विधायक समरी लाल के खिलाब प्रात्मिकी दर्ज की गई थी। टीम आदमखोर तेंदवा को पकड़ने के लिए वनविभाग ने मद्ध प्रदेश की संजर टागर रिजर्व से मदद मांगी है। इसी को धान में रखकर विभाग ने संजर टागर रिजर्व से एक्सपर्ट की टीम को बुला है। हेमंति सरकार ने भ्रष्टचार की ऐसी घी निकाली जिसे खाने वाले पच्ता रहे बाबुलाल मरांडी विजेपी विधायक दल किनेता बाबुलाल मरांडी ने भ्रष्टचार को लेकर मौजुदा राजस सरकार पर ट्वीट करनी साना साधा है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंतु सोरेन ने दो वर्सों में भ्रष्टाचार की घी निकाली है, बालू, पत्थर और कोईला के बाद जारखन में अब सुद्ध घी की भी चर्चा होने लगी है, जिसे खाने वाले अब पच्था रहे हैं। इस संबन में मराएंडी ने एक सुखुरवार को ट्वीट कर कहा है कि अब तक सुना था कि घी सरिब दूद से निकलता है, लेकिन हेमंतु सोरेन जी ने दो शालों में पत्थर, बालू, कोईला, जमीन, सराब, ट्रांसपर पोस्टिंग से ऐसी घी निकाला है कि इसे खाने नगर पालिका से हजारी बाग नगर नगर निगम में तबदील हो गया, लेकिन फुटपाद विवसाईयों के लिए वेंडिंग जोन की व्यास्था नहीं की गई, जब भी जीला प्रसासन और नगर निगम को सड़क जाम नजर आती है, तो फुटपाद दुकंदारों पर अपना बुल्डोजर चला देते हैं, यही नहीं सड़क किनारे दुकान लगाने पर पुलीस की जवान भी उन लोग क वेंडिंग जोन नहीं बना किया, फुटपाद ववस्थायों को शिर्प सपना दिखाय जाता है कि जल्द ही वेंडिंग जोन दिया जाएगा, अब इसकूटी पर चोरों की नजर, पलामों में दो चोर गिरपतार, चोरी के बाद सड़क दुरगटना में हुवे घाल, मरहम पटी करा कर दूसरे दिन विकी चोरी, हिरो हंडा की गाडियों के बाद अब चोरों की नजर असकूटी पर भी है, हिरों की बाइक की डिमान जादा होती है, इसके पार्ट्स बेशने के लिए भी चोरों का बजार आसानी से मिल जाता है, अब असकूटी पर चोर हाथ साप क रहे हैं चोरों का एक ऐसा ही गिरो पकड़ा गया है पलामू की सहर थाना छेतर में दो दिनों में दो असकूटी चुराने वाले दो चोरों को गिरपतार किया है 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 कि एक असकूटी चोरी करने के बाद सड़क दुर घटना में दोनों घाल हो गये थे अस्पताल से बेंड बस का ब्रेक फिल, ड्रैवर की सूजबूज से बची सब की जन, ब्रेक फिल होने के बाद आधे किलोमेटर दूर जा कर रुकी बस, बोकारो के फुसरों में 68 यात्रियों को लेकर तिर्थ यात्रा पर निकली बस दुर्गहटना गरस्त हो गई, उत्तर प्रदेश के अगरस से पांच जनवरी को तिर्थ यात्रा पर निकले, सत्तर यात्रियों से भरी टूरिष्ट बस बोकारो जिला के फुशरों डुमरी मार्क में चप्री ढलान के पास दुर्गहटना गरस्त हो भी, सभी यात्री जनक पूरी शे निकले थे और वैधनाद धाम जा रहे थे, इस ड्राइबर ने बता है कि अचानक ब्रेक फेल हो जाने के वज़े से यहाथ्सा हुआ है, ड्राइबर ने बस रोकने की पूरी कोसिस की, ड्राइबर अरजुन तोमर ने लगभग आधा किलोमेटर बाद बिनोध बिहारी चौक में टक्कर मारती, टक्कर मारकर बस को दूसरे दिसा में मोड़तो हुए, मकोली कलोनी की ओर ले गिया, जहां एक चड़ाई से बस पीछे लुढ़क कर सीयार पीअप के बाउन्डरी में टक्कर मारकर रुग गिया, बस की चालक की सूजबूच से बस में सवार सभी सत्तर यात्रियों की जान बच गई। उन्होंने जिले के लंबित दाकिलखारिच मामलों की भी समिक्छा की 30 और 90 दिनों के लंबित म्यूटेशन के मामलों के निस्पादन में तेजी लाने का निर्देश दिया, उपायुक्त ने अर्गोडा, कांके सहर, नगडी और बढ़गाई अंचल आधिकारियों को ज्या का अपडेट आप तक पहुंचता रहे, तो आज के लिए बस इतना ही हमें दिजा इजाज़त फिर मिलते हैं नेक्ष नियूज में